नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है रविवार को sushant singh rajput इस दुनिया को अलविदा कह के हमेशा के लिए चले गए। तो इसके बाद में उनके पिता श्री के के सिंह मुंबई स्थित उनके घर पहुंचे और उसके बाद में मुंबई के विले पार्ले के अंदर पूरी रीति रिवाज के साथ sushant singh rajput का अंतिम संस्कार किया गया। अंतिम संस्कार करने के बाद में उनके पिता उनकी अस्थियों को लेकर अपने घर स्थित पटना आए। तो पटना में आते वक्त, मतलब यानी मुंबई से पटना आते वक्त sushant singh को वो इतने ज़्यादा मिस कर रहे थे कि उनकी अस्थियों को वो अपने हाथों के अंदर लेके बैठे थे और बार-बार उन्हीं को याद कर रहे थे। मतलब उनको देख के ऐसा लग रहा होगा कि मतलब वो अपने एक नन्हे सुशांत को अपनी गोद के अंदर लेके बैठे हों। जी हाँ दोस्तों, वो अपने बेटे से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। पटना में आने के बाद पूरी रीति रिवाजों के साथ अस्थियों की पूजा अर्चना की गई। पूजा अर्चना करने के बाद उनके परिवारजन ने जो कि बाहर थे वो भी आए, उनकी बहन जो कि अमेरिका थी वो भी आई। और आने के बाद में आज यानी कि गुरुवार को sushant singh rajput की अस्थियों को पटना स्थित गंगा घाट में विसर्जित कर दिया गया। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इस घाट का चयन का उद्देश्य ये था क्योंकि sushant singh अपनी माँ के बहुत ज़्यादा करीबी थे और हम सभी को पता है sushant singh rajput की जो आखिरी पोस्ट थी वो अपने माँ के लिए ही थी। तो और इस घाट पर ही उनकी माँ की अंतिम संस्कार और यानी कि अस्थियों का विसर्जन किया गया था। इसीलिए परिवार ने निश्चय किया कि sushant singh rajput की अस्थियों का भी विसर्जन इसी घाट पे किया जाएगा। उसके अलावा परिवारजनों ने कहा कि sushant singh पटना के अंदर ही पले बड़े थे, उनका पूरा बचपन पटना के अंदर ही बीता था, इसलिए उनका अस्थियों का विसर्जन भी पटना के अंदर ही किया गया। तो गाइज़ ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी। तो I hope कि sushant singh जहाँ भी हैं वो खुश रहेंगे और मैं भगवान से दुआ करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति दे।